अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्लास सिक्स अपनी इंग्लिश ग्रामर की बुक देखिए, इंग्लिश ग्रामर एंड कंपोजिशन। इसमें देखिए हम जो हमारा पी ए फर्स्ट का सिलेबस था वो कंप्लीट कर चुके हैं ऑलमोस्ट। अब हमें हाफ ईयरली स्टार्ट करना है। हाफली में सबसे पहले चैप्टर टिक कर लिए जो मैं आप लोगों को टिक करवाने जा रही हूँ। Lesson number nine sounds of the letter page number twelve पर गिवन है। Lesson number ten vowels and consonants page number thirteen से गिवन है। Lesson number eleven word page number fourteen. Lesson number twelve sentence page number fifteen. Lesson number thirteen noun page number eighteen. Lesson number fifteen gender page number twenty four. Lesson number eighteen article page number thirty three. Then last आ जाइए यहाँ पर lesson number thirty five essay writing page number eighty. ये आप लोगों को हाफ ईयरली का एक सिलेबस है जिसमें से हम इसको टू पार्ट्स में कंप्लीट करेंगे। जैसे कि पीए फर्स्ट में आप लोग के एट चैप्टर्स आए थे, लेसन नंबर वन से लेकर लेसन नंबर फोर तक, यानी कि lesson number one two three four, lesson number one two four हमने पार्ट नंबर वन में कंप्लीट किया था। Then lesson number five six seven eight, यानी कि लेसन नंबर फाइव से एट तक हम लोगों ने अपना पार्ट नंबर टू में कंप्लीट किया था। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लास सिक्स देखिए। अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, अब हम लोग को इसको हम लोग हाफ ईयरली का भी सिलेबस अपना टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, जिसमें lesson number nine, lesson number ten, lesson number eleven और लेसन नंबर ट्वेल्व, ये हम लोग का इतना चैप्टर हो जाएंगे। नाइन, लेसन नंबर नाइन से लेकर लेसन नंबर ट्वेल्व तक इसमें पार्ट नंबर, पार्ट नंबर थ्री में। ठीक है, then lesson number thirteen, fifteen, eighteen और लास्ट जो रह जाएगा लेसन नंबर थर्टी फाइव, ये हम लोग अपना पार्ट नंबर फोर में इंशाल्लाह पढ़ेंगे। तो सबसे पहले सभी लोग लेसन नंबर नाइन निकालें, sounds of the letter page number twelve. Page number twelve पर है लेसन नंबर, देखिए page number twelve lesson number nine, lesson name है साउंड्स ऑफ द लेटर, यानी कि वर्णों की ध्वनियाँ। साउंड्स कहते हैं हम ध्वनियों को, ऑफ यानी कि के, लेटर्स वर्ण, लेटर्स था इसलिए वर्णों। पार्ट नंबर थ्री है यहाँ पर, यहाँ डेट शो करनी है हमें। वर्णों की ध्वनियाँ यानी कि हमें साउंड्स देखने होंगे कि किस तरह के लेटर से किस टाइप्स की साउंड्स रिलीज होती हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लासेस नेक्स्ट देखिए, जैसे कि लेटर है ए, इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो है ए, साउंड जो है उसका हिंदी में आ आ ए। बी का है बी, नेक्स्ट बा, सी का है का सा, डी डा, ई छोटी ई ए, एफ फा, जी गा, नेक्स्ट जा, एच, देखिए ये हिंदी में लिखा हुआ है एच ए ई चा, एच हा, आई ई और आई, जे का जे जा, के का के का। जैसे कि हमें लिखना है काइट, तो अगर हम हिंदी में अगर हम काइट काइटी की तरह लिखें तो किसकी आवाज़ आ रही है? का। एल ला, एम मा, इसी तरह से बाकी ये यहाँ पर गिवन है। नेक्स्ट है same page number, page number twelve पर ही बड़ी ई को अगर हमें लिखना है तो ये हो जाएगा ई, शाह और शाह को लिखेंगे तो हो जाएगा शाह, छा C double H, A A I, सिर्फ ए होता तो ए, अब यहाँ पर बड़े ए है तो ये हो गया ए आई, त्रा टी आर ए त्रा, ठा और दा था, का चा चा, खा का क्या हो जाएगा के एच, झा का हो जाएगा जे एच, अड़ा रा आर. इसी तरह से आप लोग को ये रीड करने हैं। पेज नंबर ट्वेल्व पर था लेसन नंबर नाइन, सिंपल था, कोई इसमें डिफिकल्ट चीज़ नहीं थी। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर पेज नंबर थर्टीन पर लेसन नंबर टेन है वॉवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स, स्वर और व्यंजन। ये भी आप लोग का क्या है, पार्ट नंबर थ्री है। यहाँ पर भी आप लोग सभी लोग पार्ट नंबर थ्री लिखेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे वॉवेल्स, देन पढ़ेंगे कॉन्सोनेंट। वॉवेल्स होते हैं हमारे नंबर में फाइव, कॉन्सोनेंट होते हैं हमारे नंबर में ट्वेंटी वन। टोटल जो है ऑल ओवर ये ट्वेंटी सिक्स होते हैं, तो ट्वेंटी फाइव सिक्स में से फाइव जो हैं वो हमारे वॉवेल्स हो गए, बाकी जो बचे ट्वेंटी वन वो सभी हमारे क्या हो गए, कॉन्सोनेंट्स हो गए। ठीक है, तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं वॉवेल्स, नेक्स्ट आते हैं कॉन्सोनेंट्स। वॉवेल्स कौन कौन से होते हैं, A E I O U. Simple चीज़ है, क्लास सिक्स वॉवेल सभी जानते हैं। नेक्स्ट कॉन्सोनेंट जो है वो ए ई आई ओ यू के अलावा जितने भी लेटर्स बचते हैं हमारे यानी अल्फ़ाबेट, वो हमारे क्या कहलाते हैं, कॉन्सोनेंट। ठीक है, और वो कितने हो गए, ट्वेंटी वन, क्योंकि देखिए टोटल कितने होते हैं, ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स में से वॉवेल्स माइनस कर दिए फाइव, कितने रह गए आपके पास, twenty one. Six minus five one, two as it is आ जाएगा। तो फाइव हमारे क्या है वॉवेल्स और ट्वेंटी वन क्या है हमारे कॉन्सोनेंट, और ये क्या है हमारे टोटल अल्फ़ाबेट भी कह सकते हैं और लेटर्स। ठीक है, चलिए ये हमने देख लिया। अब कोई सिंपल एग्जाम एक्सरसाइज है, same page number, page number thirteen पर ही ए है जिसमें pick out the vowels in the following words. हमें इसमें से वॉवेल्स निकालने हैं, जैसे कि फर्स्ट में है आई, ए, ओ, गन में you, sun you, jug U, leg L, sorry E, ox O, rain A, tub U. Next same page number, page number nineteen thirteen पर इसी तरह से गिवन है वाइट। तो वाइट को हम उसमें हिंदी में क्या कहते हैं, यहाँ पर लिखना है complete the word with correct vowel, यानी कि हमें यहाँ पर वर्ड को कंप्लीट करना है। कैसे, हमें क्या पुट करना है यहाँ पर, करेक्ट वॉवेल पुट करना है, और जिससे क्या हमारा हो जाए, and write their meaning in Hindi, और उनके मीनिंग को यानी कि उनके मतलब को हमें यहाँ पर हिंदी में भी लिखना है। ठीक है, जिसमें फर्स्ट है हमारा, देखिए मैंने यहाँ पर वॉवेल पुट किया है आई और ई, तो आई और ई जो है हमारा उसका आ, हमारा मिलाकर क्या हो गया, ग्रे, सॉरी वाइट। वाइट को हम उसमें हिंदी में क्या कहते हैं, सफ़ेद। नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट है हमारा काइट। मैंने क्या मिक्स किया है, आई और ई, इसमें हमारा क्या बना, काइट। काइट को हम हिंदी में कहते हैं पतंग।
ठीक है, नेक्स्ट है हमारा ईयर। ईयर को हम कहते हैं कान। ग्रे, ग्रे का हो, ग्रे को हम हिंदी में क्या कहते हैं? भूरा। ब्लैक को हम हिंदी में कहते हैं काला। देखिए ये शायद इसमें कोई मिसप्रिंट है तो इस वर्ड को इस तरह से कैंसिल कर दिए। नेक्स्ट है आई, आई को हम हिंदी में कहते हैं आँख। सिर्फ हमें वॉवेल्स का ही यूज़ करना है, ठीक है स्टूडेंट्स, बाकी के किसी वर्ड्स का यूज़ नहीं करना है। नेक्स्ट है ग्रीन, डबल ई इसमें वॉवेल है, ये हो गया हरा। रीड, रीड में ए वॉवेल है, ये हो गया पढ़ना या फिर पढ़, ठीक है। ये हमारे क्या हो गए, सेकंड क्वेश्चन हो गया बी। नेक्स्ट थर्ड है same page number, page number thirteen पर ही, write any three vowels and consonant. आपको कोई भी थ्री वॉवेल्स लिखने हैं और कोई भी थ्री कॉन्सोनेंट्स लिखने हैं। तो मैंने वॉवेल लिख दिए हैं ए आई यू, कोई भी थ्री लिख सकते हैं हम, और कॉन्सोनेंट्स भी कोई भी थ्री लिख सकते हैं। मैंने लिखा है एफ, एम और के, ठीक है। ये पेज नंबर थर्टीन पर हम लोग का लेसन नंबर टेन कंप्लीट हुआ, जो बहुत सिंपल चैप्टर था, वॉवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स, हिंदी में स्वर और व्यंजन। अब नेक्स्ट आ जाइए फिर पेज नंबर, यहाँ पर गिवन है पेज नंबर फोर्टीन पर लेसन नंबर इलेवन, लेसन नेम है वर्ड। वर्ड को हम हिंदी में कहते हैं शब्द और उर्दू में क्या कहते हैं, लफ्ज़ या फिर अल्फाज, ठीक है। वर्ड किसे कहते हैं और वर्ड्स कितने टाइप्स के होते हैं ये देखेंगे हम। वर्ड है a group of letter which has a meaning. कह रहे हैं कि ये जो लेटर है L K M F sorry N या एफ जो भी है, ये सभी क्या है, लेटर्स हैं। वन टू थ्री फोर, ये फोर लेटर हैं। अब जैसे कि A N D N, A और एन और डी को मैंने मिलाकर क्या बनाया, थ्री लेटर्स को वन टू थ्री, इन थ्री लेटर्स को मिलाकर मैंने एक ही वर्ड बनाया। ये हमारा क्या कहलाएगा, वर्ड। और इसका मीनिंग भी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मैंने एल के एम एफ है सपोज, तो मैंने एल के एम एफ, ये कोई हमारा वर्ड, ये वर्ड जब बनेगा जब इसका पूरे का मीनिंग होगा। एल के एम एफ का कोई मीनिंग नहीं है और एंड का मीनिंग है, यानी कि और। तो ऐसा एस लेटर्स के ग्रुप को मिलाकर एक ऐसी चीज़ बनाई जाए जिसका मीनिंग हो, वो हमारा क्या कहलाता है, वर्ड। वर्ड कितने क्या है, पार्ट्स ऑफ स्पीच देख लेते हैं जिसमें आते हैं हमारे। फर्स्ट होता है नाउन, सेकंड प्रोनाउन, नाउन को हम हिंदी में कहते हैं संज्ञा। सेकंड है प्रोनाउन, प्रोनाउन को हम हिंदी में कहते हैं सर्वनाम। नेक्स्ट थर्ड है एडजेक्टिव, एडजेक्टिव को हम हिंदी में कहते हैं विशेषण। नेक्स्ट फोर्थ है वर्ब, वर्ब को हम हिंदी में कहते हैं क्रिया। नेक्स्ट सिक्स सॉरी फिफ्थ है एडवर्ब, एडवर्ब मतलब क्रिया विशेषण। नेक्स्ट सिक्स्थ है प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन का मतलब संबंध सूचक। नेक्स्ट सेवेंथ है कंजक्शन, समुच्चय बोधक। नेक्स्ट एट्थ है इंटरजेक्शन यानी कि विस्मयादि बोधक। ये हमारे हो गए parts of speech. Next same page number, page number fourteen पर ही एक्सरसाइजेस गिवन है, जिसमें ए देख लेते हैं, pick out the correct word. अब इसमें कह रहे हैं जो करेक्ट वर्ड है उसको आप लोग को यहाँ से निकालना है, जिसमें देखिए फर्स्ट में चेक करते हैं ओ बी वाई। देखिए लेटर से मिलकर बनाया, लेकिन हमें करेक्ट देखना है, वर्ड होना चाहिए वो B Y O Y B O B O Y. तो हमने यहाँ पर देखा हमारा जो करेक्ट मीनिंगफुल वर्ड आ रहा था वो क्या था, B O Y, boy, boy means लड़का। नेक्स्ट सेकंड में इसी तरह से C T A T C A दोनों का कोई मीनिंग नहीं है। सी ए टी कैट ये वर्ड होता है, टी ए सी वो मे भी हो सकता है एक से ज़्यादा हो, तो जितने भी होंगे हमें लिखने हैं। यहाँ पर हमारा सिर्फ एक ही था सी ए टी कैट, वो मैंने यहाँ पर लिख दिया। आप लोग को टिक करना नहीं था, वैसे मैंने यहाँ पर टिक कर दिया, आप लोग कर सकते हैं, मर्जी है, लेकिन यहाँ पर आप लोग को लिखना ज़रूरी है स्टूडेंट्स, ठीक है। नेक्स्ट है third, D O G dog, O G D G sorry D G O और ओ डी जी, ये सभी क्या है हमारे, आ, जो इसमें करेक्ट है वो क्या है हमारा डी ओ जी डॉग, ठीक है। तो मैंने डी ओ जी डॉग यहाँ पर करेक्ट फॉर्म में लिख दिया है, ठीक है। नेक्स्ट है, अब नेक्स्ट चेक कर लेते हैं, नेक्स्ट क्या है, थर्ड हो गया, नेक्स्ट सेकंड हो गया, नेक्स्ट फर्स्ट हो गया। अब इसमें जो हमारा फोर्थ है वो क्या है, N E M, M N E, N M E और एम ई एन। तो इसमें से जो मीनिंगफुल वर्ड आ रहा है वो क्या है, एम ई एन मैन, ठीक है। ये हमारे हो गया क्वेश्चन नंबर वन जो था ए, वो कंप्लीट हो गया। Next same page number, page number fourteen पर ही बी है, put the letters in right order to make words. Right order में हमें इनको फिल करना है। फर्स्ट मैंने करेक्ट फॉर्म में लिखा है बी, ये भी वर्ड नहीं है, इसको हम जब प्रॉपर वे में लिख देंगे, प्रॉपर लेटर्स को अरेंज करके हम एक वर्ड बनाएंगे, तब मतलब एक जब मीनिंगफुल लेटर, लेट, लेटर से मिलकर मीनिंगफुल चीज़ बनेगी वो हमारा कहलाएगा वर्ड। तो मैंने इसको अरेंज किया, ये हो गया B L A C K black. Second देखिए, सेकंड में कुछ कमी है, इसको कैंसिल कर देते हैं। थर्ड है G double O D good. Next है fourth S H O R E shore. Next है five P E N pen. Next six है B E A L T belt, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, क्वेश्चन नंबर बी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट आ जाइए question number four, sorry page number four, same page number fourteen पर ही क्वेश्चन नंबर थ्री यानी C, write any four parts of speech. आपको कोई सी पार्ट्स ऑफ स्पीच लिखने हैं, जिसमें फर्स्ट मैंने लिखा है नाउन, सेकंड लिखा है वर्ब, थर्ड लिखा है एडवर्ब और देन फोर्थ इंटरजेक्शन। कोई भी लिख सकते थे, ज़रूरी नहीं कि आप यही लिखिए, लेकिन यही हमारे पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं। कितने, एट, इनमें से ही आपको इन्हीं एट में से फोर को यहाँ पर लिखना था पेज नंबर फोर्टीन पर। अब देखिए पेज नंबर फोर्टीन पर यहाँ पर हम लोग का लेसन नंबर इलेवन जो है, पार्ट नंबर, लेसन नेम था वर्ड, हिंदी में कहते हैं शब्द, उर्दू में कहते हैं लफ्ज़। पार्ट नंबर थ्री में ही था, यहाँ पर डेट शो करनी थी, ये हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया लेसन नंबर इलेवन। किस पेज नंबर पर, पेज नंबर फोर्टीन पर। नेक्स्ट आ जाइए पेज नंबर फिफ्टीन पर है लेसन नंबर ट्वेल्व। लेसन नेम क्या है, सेंटेंस। हिंदी में क्या कहते हैं हम इसको, वाक्य कहते हैं, ठीक है। देखिए सेंटेंस किसे कहते हैं, अब देख लेते हैं। A sentence is a group of word. कह रहे हैं जो एक सेंटेंस होता है वो वर्ड्स का ग्रुप है। जैसे कि मैंने देखी लेटर से स्टार्टिंग होती है, लेटर्स प्लस लेटर मिलते हैं तो क्या बनते हैं, वर्ड, ठीक है। वर्ड को वर्ड से जब हम मिलाते हैं तो क्या बनता है हमारा सेंटेंस।
लेटर्स को दो, यानी कई लेटर्स मिले हमारा वर्ड बना, और कई वर्ड्स बन मिलते हैं दो से ज़्यादा, दो भी हो सकते हैं, दो से ज़्यादा भी, लेकिन एक नहीं, दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स को मिलाकर जो लाइन बनती है और उसका सेम मीनिंग होना चाहिए, ये मीनिंगफुल होने चाहिए, ये भी और ये भी हमारे मीनिंगफुल होने चाहिए स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये क्या हो गया, a sentence is a group of words that makes complete sense. कह रहे हैं एक सेंटेंस जो है वो वर्ड्स के ग्रुप को जिसका मीनिंग जो है वो कंप्लीट आए। जैसे कि हिंदी में कह रहे हैं वर्ड्स का ऐसा समूह जिसका कुछ अर्थ निकलता हो, सेंटेंस यानी वाक्य कहलाता है। सेंटेंस को हम हिंदी में क्या कहते हैं, वाक्य, और उर्दू में क्या कहते हैं हम, जुमला, ठीक है। इंग्लिश में हो गया हमारा सेंटेंस, नेक्स्ट हिंदी में हमारा हो गया वाक्य, और उर्दू में हो गया हमारा जुमला। मैं आपको तीनों ही लैंग्वेजेस में बताती हूँ ताकि आप लोग को याद आ जाए, ठीक है। नेक्स्ट है जो हमारे सेंटेंस है, पार्ट्स ऑफ सेंटेंस, वो हमारे टू हैं, same page number, page number fifteen पर ही गिवन है। पार्ट्स ऑफ सेंटेंस यानी कि वाक्य के भाग, पार्ट्स मतलब भाग, ऑफ मतलब के, सेंटेंस मतलब वाक्य। तो पार्ट्स ऑफ अ सेंटेंस यानी कि वाक्य के भाग। इसमें फर्स्ट आता है हमारा सब्जेक्ट, जिसको हम हिंदी में कहते हैं कर्ता। सेकंड आता है हमारा प्रेडिकेट, जिसको हम हिंदी में कहते हैं विधेय। तो सब्जेक्ट और प्रीडिकेट, एक सेंटेंस को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, एक होता है सब्जेक्ट और दूसरा क्या होता है प्रीडिकेट, ठीक है स्टूडेंट्स। तो सब्जेक्ट हमारा क्या कहलाता है, जो वर्क हमारे सेंटेंस में जिसके ज़रिए किया जा रहा है वो हमारा क्या कहलाता है सब्जेक्ट, और वो या तो नाउन होता है या तो फिर प्रोनाउन। देखिए डेफिनेशन देख लेते हैं एक बार, आप लोग चाहें तो रीड कर लेते हैं। Same page number, page number 15 पर ही। The subject of a sentence is the noun और pronoun that does some action और about which something is said. कह रहे सब्जेक्ट जो है सेंटेंस में वो नाउन और प्रोनाउन होता है जो क्या एक्शन कर रहा होता है किस पर, यानी कि जो भी चीज़ कही जा रही होती है वो किसके जरिए कही जाती है, सब्जेक्ट के जरिए, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया यहाँ पर सब्जेक्ट। सब्जेक्ट देखिए हिंदी में मीनिंग इसका क्या है, कर्ता, यानी कि काम करने वाला जिसके जरिए काम को, वर्क को किया जा रहा है, वो हमारा क्या होता है, सब्जेक्ट। नेक्स्ट है हमारा फिर प्रेडिकेट। प्रेडिकेट जिसको हम हिंदी में कहते हैं विधेय। Same page number, page number 15 पर ही गिवन है। Predicate is the part of a sentence which tells something about the subject. कह रहे प्रीडिकेट जो है वो क्या है, वो सेंटेंस का ऐसा पार्ट है जो सब्जेक्ट जो है उसमें बता रहा है, यानी कि सब्जेक्ट के जरिए जो काम किया जाता है वो हमारा क्या कहलाता है, प्रीडिकेट कहलाता है, ठीक है। यानी कि सब्जेक्ट क्या है, जो काम कर रहा है, और सब्जेक्ट के जरिए जिस वर्क को हमने किया है वो हमारा क्या है, प्रीडिकेट है, ठीक है। इस तरह से हमारा सब्जेक्ट और प्रीडिकेट सेंटेंस को टू इक्वल मतलब इक्वल इन टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट हमारा सब्जेक्ट यानी कि सेंटेंस में जो वर्क कर रहा है करता, नेक्स्ट हमारा प्रीडिकेट यानी कि जो काम किया गया है यानी कि विधेय, यानी कि सब्जेक्ट के जरिए जो काम किया गया है वो कहलाता है प्रीडिकेट। पेज नंबर 15 पर ये कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट आ जाइए अब पेज नंबर 16। सब्जेक्ट के भी आप लोग को काइंड, वो पार्ट्स थे हमारे, पार्ट्स जो है सब्जेक्ट के वो टू हैं। काइंड्स देख लेते हैं। फर्स्ट है असर्टिव सेंटेंस, सॉरी सब्जेक्ट के नहीं सेंटेंस के, ठीक है। सेंटेंस के पार्ट्स जो थे वो टू थे, सब्जेक्ट नेक्स्ट प्रीडिकेट। अब सब्जेक्ट के जो हमें, आ, काइंड्स गिवन हैं वो कितने हैं, फाइव, ठीक है स्टूडेंट, जिसमें से फर्स्ट है आपका असर्टिव सेंटेंस। तो सेंटेंस, असर्टिव सेंटेंस को हम पढ़ लेते हैं। Assertive sentence which states और डिस्क्राइब थिंग्स और reports events is called assertive sentence. एक सेंटेंस जो स्टेट, जो विच स्टेट्स और डिस्क्राइब, जो डिस्क्राइब करे किसी भी चीज़ को, यानी नॉर्मल सेंटेंस जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं हमारे असर्टिव सेंटेंस। जैसे कि हिंदी में पढ़ लेते हैं, वह सेंटेंस जो वस्तुओं के संबंध में बताता अथवा घटना की जानकारी देता है असर्टिव सेंटेंस, यानी साधारण वाक्य कहलाता है। साधारण यानी सिंपल सेंटेंस। असर्टिव सेंटेंसेस को हम लोग सिंपल सेंटेंसेस भी कहते हैं चिल्ड्रंस, ठीक है, क्लास सिक्स। नेक्स्ट है same page number, page number sixteen पर ही सेकंड है इंटेरोगेटिव सेंटेंस, यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य। अब इंटेरोगेटिव सेंटेंस को हम हिंदी में कह रहे हैं प्रश्नवाचक वाक्य। इसमें क्या है, प्रश्न से ही समझ में आ रहा है, इस सेंटेंस में हमसे क्वेश्चन किया जाता है, यानी कि सवाल किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है थर्ड हमारा इंपेरेटिव सेंटेंस। इंपेरेटिव सेंटेंस देख लेते हैं। इंपेरेटिव सेंटेंस किसे कहते हैं? इंपेरेटिव सेंटेंस में आपको कोई ऑर्डर किया जाएगा या आपको कोई सलाह दी जाएगी या आपसे कोई राय मशवरा लिया जाएगा, तो वो क्या होता है, इंपेरेटिव सेंटेंसेस, ठीक है। ये पेज नंबर 16 पर देखिए, यहाँ पर पेज नंबर 16 पर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट आ जाइए पेज नंबर 17 पर, यहाँ पर आप लोगों को फोर्थ गिवन है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, यानी कि विस्मयादिबोधक वाक्य। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में क्या होता है, हमारे, हमारे अंदर से सडनली कोई फीलिंग आती है, वो हमारा होता है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस की एक पहचान है, इसके सेंटेंस में कहीं ना कहीं ये एक्सक्लेमेशन का साइन होता है। जो भी एक्सक्लेमेटरी वर्ड होगा उसके सामने एक्सक्लेमेशन का साइन होगा, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्थ आता है हमारा ऑप्टेटिव सेंटेंस, जिसको हम हिंदी में कहते हैं कामना सूचक वाक्य। आ, इसमें क्या होता है हमारा, इसमें जैसे कि आपसे कोई प्रार्थना की जा रही है या आपसे कोई इच्छा प्रेयर की जा रही है, दुआ की जा रही है या दुआ दिया जा रहा है, वो हमारा किसमें आता है, ऑप्टेटिव सेंटेंस में। ये आपके फाइव काइंड्स के सेंटेंस थे। तो सेंटेंस के पार्ट्स जो है वो टू पार्ट्स हैं, प्रो सब्जेक्ट और प्रीडिकेट। और सेंटेंस के जो काइंड्स हैं वो कितने हैं, फाइव काइंड्स हैं। Assertive sentence, next interrogative sentence, next third imperative sentence, next fourth exclamatory sentence और नेक्स्ट फिफ्थ ऑप्टेटिव सेंटेंस, ठीक है students. Next same page number, page number 17 पर ही एक्सरसाइजेस गिवन है, इसको देख लेते हैं एक बार हम लोग। ए है arrange the word in proper order to make sentence. कह रहे हैं इन वर्ड्स को प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करिए और सेंटेंस बनाइए। तो सबसे पहले सेंटेंस में क्या चीज़ आती है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है, यानी काम कौन कर रहा है इसमें, she. She is reading a book. काम क्या किया जा रहा है, रीडिंग अ बुक, यानी कि बुक पढ़ी जा रही है। तो ये हो गया हमारा इज से लेकर बुक तक प्रेडिकेट। एक सेंटेंस को दो ही पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक होता है सब्जेक्ट और दूसरा क्या होता है, प्रेडिकेट। नेक्स्ट है second, is letter are writing he.
तो इसका वर्क कौन कर रहा है? ही। तो मैंने लिखा पहले he he is writing a letter, यानी कि वो लेटर लिख रहे हैं। Daily there you go, you क्या है इसमें सब्जेक्ट, तो ये आ जाएगा you go there daily. Subject को हमें हमेशा सेंटेंस में पहले लिखना है, देन हम क्या लिखेंगे? ऑब्जेक्ट। ठीक है students, class six next same page number पर ही देखिए, पेज नंबर सेवनटीन पर ही। नेक्स्ट है हमारा थर्ड, सॉरी यहाँ पर थे हम, Ravi recite and poems Raju, तो इसका क्या हो जाएगा? Ravi and Raju recite poems. You what doing are, तो ये जाएगा व्हाट आर यू डूइंग। ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क, क्योंकि क्वेश्चन किया जा रहा है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? क्वेश्चन मार्क। ये हमारे हो गए, हमने इसको करेक्ट फॉर्म में कंप्लीट कर दिया है। Next same page number, page number seventeen पर ही गिवन है B, separate the subject and the predicate in the following sentences. कह रहे हैं इन सेंटेंसेस में आपको सब्जेक्ट को और प्रीडिकेट को सेपरेट यानी कि अलग अलग करना है। तो सब्जेक्ट क्या हो जाएगा हमारा? ऑब्जेक्ट, सॉरी नाउन और प्रोनाउन। तो गॉड क्या हो गया इसमें? गॉड इज एलमाइटी, गॉड हो गया सब्जेक्ट और बाकी का पोर्शन जो है वो क्या हो गया? इज एलमाइटी प्रीडिकेट। तो मैंने यहाँ ना लिखकर मैंने इसको ऐसे अलग अलग अंडरलाइन कर दिया है, God subject is almighty predicate. Good children subject, obey obey their elders predicate. The girl subject और with blue eyes in my sister predicate. Next है ब्रेकफास्ट हमारा subject, is the first meal of the day predicate. The hottest month of the year क्या है सब्जेक्ट इतना पूरा और इज जून प्रीडिकेट। ठीक है, ये हमारा सब्जेक्ट, ज़रूरी नहीं है कि सब्जेक्ट जो है वो हमेशा प्रीडिकेट से छोटा ही होगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लासेस हम नेक्स्ट देखिए same page number, page number seventeen पर ही क्वेश्चन नंबर थ्री है, मतलब C, identify each sentence and write assertive, interrogative, imperative, exclamatory और ऑप्टेटिव। कह रहे हैं इन सेंटेंसेस को आइडेंटिफाई करिए, यानी कि हमें बताइए ये कौन सा असर्टिव है, इंटेरोगेटिव है, इंपेरेटिव है, एक्सक्लेमेटरी है और ऑप्टेटिव है। इसमें फर्स्ट है he is my room partner, ये मेरा रूम पार्टनर है, सिंपल सेंटेंसेस है, तो ये क्या हो गया? असर्टिव सेंटेंस। असर्टिव सेंटेंस को हम एक और क्या नाम देते हैं? सिंपल सेंटेंसेस। ठीक है स्टूडेंट्स, कहीं आप लोग अगर पढ़ें तो असर्टिव सेंटेंसेस को हम लोग सिंपल सेंटेंसेस भी कहते हैं। नेक्स्ट है second, where are you going today, तो इसमें ये क्या है हमारा क्वेश्चन किया जा रहा है, तो ये क्या हो जाएगा? इंटेरोगेटिव सेंटेंस। नेक्स्ट थर्ड है वर्क हार्ड, ठीक है, वर्क हार्ड यानी कि आपको कोई राय दी जा रही है या कोई मशवरा दिया जा रहा है या कोई आपको ऑर्डर दिया जा रहा है, तो यहाँ कह रहे हैं वर्क हार्ड यानी ऑर्डर दे रहे हैं, मेहनत करो, तो ये क्या हो गया? इंपेरेटिव सेंटेंस। ठीक है, नेक्स्ट है fourth, how fine the day is, exclamation का साइन है सिंपल, तो रीड बगैर रीड करें हम क्या लिख देंगे यहाँ पर? एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, सिर्फ इस सिंबल को देखकर। ठीक है, नेक्स्ट एक्सक्लेमेशन, ये जो है एक्सक्लेमेशन का साइन कहलाता है। ठीक है, एक्सक्लेमेटरी साइन। नेक्स्ट है fifth, same page number, page number seventeen पर ही, मे गुड हेल्प यू, आपको क्या दी जा रही है? दुआ दी जा रही है या ली जा रही है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? ऑप्टेटिव सेंटेंस। पेज नंबर सेवनटीन पर हमारा लेसन नंबर जो ट्वेल्व था वो कंप्लीट हो गया। पेज नंबर फिफ्टीन से लेकर हम लोगों ने page number sixteen then page number seventeen के हाफ तक चैप्टर का कंप्लीट एक्सप्लेनेशन किया है। Then same page number page number seventeen पर ही हम लोगों ने इसकी एक्सरसाइजेस कंप्लीट करी हैं, थ्री क्वेश्चन थे जिसमें, और पार्ट पेज नंबर फिफ्टीन पर लेसन नंबर ट्वेल्व हम लोगों ने भी स्टार्ट किया था। लेसन नेम था सेंटेंस। हिंदी में हम इसको क्या कहते हैं? वाक्य, और उर्दू में हम इसको क्या कहते हैं? जुमला। ठीक है, इंग्लिश वर्ड है सेंटेंस, हिंदी वर्ड है वाक्य और उर्दू वर्ड है जुमला। तीनों ही लैंग्वेज लैंग्वेजेस में मैंने आप लोग को यहाँ पर बता दिया है। ठीक है, यहाँ पर हम लोगों ने एक पार्ट कंप्लीट कर लिया है। एक बार कंटेंट्स में चेक कर लेते हैं। Lesson number nine sounds of the letter page number twelve से हमने पढ़ा था। Then lesson number ten vowels and consonants page number thirteen से हमने पढ़ा था। Then lesson number eleven word, ये हमने पेज नंबर फोर्टीन से पढ़ा था। लेसन नंबर ट्वेल्व सेंटेंस, ये हमने पेज नंबर फिफ्टीन पे कंप्लीट किया है। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लास सिक्स यहाँ पर हम लोग का पार्ट नंबर जो थ्री है वो कंप्लीट हो गया है। अब नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम लोग पार्ट नंबर फोर अपना कंप्लीट करेंगे, जिसमें ये बाकी के फोर चैप्टर्स को कंप्लीट करेंगे। ठीक है, यहाँ तक सभी को अपना वर्क जब तक कंप्लीट कर लेना है। ठीक है स्टूडेंट्स, थैंक यू।